ठीक है। अब हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था कल? कल हम लोगों ने जस्ट सत्ताईस nakshatra के बारे में हमने पढ़ा था। जैसे कि मैंने बताया था कि हम nakshatra जो सत्ताईस है, राशि जो बारह है, ग्रह जो नौ है, इन तीनों से हम चौथा कुछ नहीं सीखने वाले हैं। इन तीनों से ही हम इनकी जो कॉम्बिनेशन आपस में किस तरह से बनता है, बहुत सिंपल है, जिस तरह से कि हम लोगों के बारे में जान सकते हैं। मतलब आपको मैं इस बार यूं लगा लो कि अगर मान लीजिए कि आपने किसी के बेटी की कुंडली देखा, उस बेटी की कुंडली से आप उसके मामा मामी के, मामा के बेटे, मामी के जो है कि मामी के भी माई के, वहां तक भी आप उनके छोटी छोटी बातें आप बहुत आसानी से आप जान सकते हैं। आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन सूत्र बहुत सिंपल है। हम बृहद पाराशर के इतने बड़े बड़े सूत्र को याद नहीं रखेंगे, कुछ नहीं हमने देखना है, सिंपल सा सूत्र का हम इस्तेमाल करेंगे, तरीका का, और उस लगा करके हम जहां तहां हम घुस सकते हैं। सिंपल तरीका है। कम से कम भी देखो, मैं अभी एक साल के बाद मैं ज्योतिष पढ़ाने के लिए आया हूँ, तब तक मैंने यही मैंने देखा कि भाई मैं किस तरह से मैं अगर मेरे पास बीस स्टूडेंट आएंगे तो मैं पंद्रह विद्यार्थियों को मैं कैसे पकड़ के रखूं। बस इसी चीज़ को मैं समझ करके इस बार का मैंने सेशन शुरू किया है। देखिए जरा, स्क्रीन शेयर मैंने किया हुआ है, इसको देखिए जरा, स्क्रीन शेयर जो हुआ है इसको देखिए। जैसे कि ये जो बारह खाने हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, द्वादश भाव बोलते हैं। और कुंडली में इसी के ऊपर हमें काम करना होता है, इसी के ऊपर हमें कुंडली में काम करना है। बहुत सारी चीजें हम इस बारह खाने के अंदर ही बहुत सारी चीजें हम देखेंगे। जिसको समझ में नहीं आ रहा है वो हैंड रेज करके पूछेंगे, ठीक है।
गुरु जी नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार जी।
नमस्कार गुरु जी।
सभी लोग ऑडियो को म्यूट रखिएगा, मैं कुछ कुछ बातें बताऊंगा, ध्यान से सुनना है, फिर उसके बाद हम लोग फिर आपस में डिस्कशन करेंगे। बारह खाने हैं, बारह भाव है। देखो सबसे पहले जिसमें वन लिखा है, मैंने आप लोगों को फोटो भेज दिया, ये देखिए, ये जो फर्स्ट हाउस में है इसको बोलते हैं लग्न। क्या बोलते हैं? पहले घर में जो कुंडली है, पहले घर में जो भी नंबर है उसे हम बोलेंगे लग्न हाउस, फर्स्ट हाउस। उसको हम क्या कहेंगे? लग्न कहेंगे।
ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर वाला जो खाना है, दूसरे नंबर वाला जो हाउस है, इसे हम हाउस भी कह सकते हैं, खाना भी कह सकते हैं, भाव भी कह सकते हैं।
गुरु जी नमस्ते।
तो ये हो गया हमारा सेकंड हाउस, जिसको हम द्वितीय भाव भी कह सकते हैं। उसके बाद देखो कि यहाँ पर तीसरा, तृतीय घर, तृतीय हाउस।
कैमरा बंद हो गया सर।
कौन सा कैमरा बंद होगा?
स्क्रीन शेयर वाला।
हाँ,
स्क्रीन शेयर वाला।
नहीं नहीं नहीं, चल रहा है चल रहा है,
दिखाई दे रहा, दिखाई दे रहा।
चल रहा है।
हाँ
आप अब चले।
ठीक है। जो थर्ड हाउस है, ये जो आप देख रहे हैं, ये थर्ड हाउस हो गया, ये ये फोर्थ हाउस हो गया, जहां पर ये देखिए जहां फोर लिखा है ये फोर्थ हाउस हो गया। ये जहां पर फाइव लिखा है ये फिफ्थ हाउस हो गया, फिफ्थ हाउस। जहां सिक्स लिखा है ये हमारा सिक्स हाउस हो गया, छठे छठे नंबर वाला घर हो गया। जहां सेवन लिखा है ये हम इसको कहेंगे सप्तम भाव कहेंगे, सेवंथ हाउस। ये आठवां घर है, अष्टम अष्टम भाव हो गया। ये नवा है तो नवम भाव, ये दसवां है दसम भाव, ये ग्यारहवां है ग्यारहवां भाव, ये बारहवां भाव है द्वादश भाव। तो ऐसा करके बारह भाव, ये बारह खाने में इसको हमने विभक्त किया है, ठीक है। अब हम लोगों ने एक झटके में चीजें इसको, एक तो आप लोग जो मैंने आपको फोटो भेजा है स्क्रीनशॉट करके एक पी डी एफ, एक कुछ ऐसा सिस्टम बना लो, उसको आप बारह खाने बना करके उसके अंदर ही पी डी एफ में जोड़ लो। अपने ऑडियो को देवराज जी प्लीज आप म्यूट रखिएगा और जस्ट आप ध्यान से इसको सुनिएगा जरा। ये जो फर्स्ट हाउस है ना, फर्स्ट हाउस में मेष राशि लेकर के हम अगर चलेंगे, अभी हम क्या लेके चलेंगे, फर्स्ट हाउस में मेष राशि है, उस मेष राशि का उसको लीड करने वाला मालिक हम कह सकते हैं, उसका लॉर्ड जो है वो है मंगल। तो एक नंबर जहां लिखा है ना, समझ लो उसका ना, उसका मतलब है मेष राशि, और उस मेष राशि का मंगल है आ, मालिक है मंगल। मेष राशि का मालिक हो गया मंगल। इस पहले खाने में, इस हाउस में अश्विनी, इसको आप लोग देखो जरा, मेष राशि में तीन नक्षत्र होंगे। हम लोगों ने कल सत्ताईस नक्षत्र पढ़े हुए हैं। कौन कौन से नक्षत्र हैं देखो जरा, अश्विनी, भरणी, कृतिका।
हम ये पढ़ते आए हैं ना कल, अश्विनी, भरणी, कृतिका, ये देखिए रोहिणी, मृगशिरा, आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, श्लेषा, मघा, पूर्व फाल्गुनी, उत्तर फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा, मूल, पूर्व खाड़ा, उत्तर खाड़ा, धनिष्ठा, श्रवण, यहाँ पर श्रवण भी डाला हुआ है, श्रवण, धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद, रेवती। ये जो सत्ताईस नक्षत्र हम लोगों ने जो पढ़ा था, अब हम उस सत्ताईस नक्षत्र को इस बारह खाने के अंदर इसको हम एडजस्ट कर रहे हैं। एडजस्ट करते ही इसको हम यहाँ पर जैसे ही जोड़ेंगे और जोड़ करके थोड़ा अगर ये याद हो गया तो मान लीजिए कि अगर किसी आदमी का तुला राशि है अथवा तुला, ये घर के पहले खाने में अगर सेवन लिखा है तो लिखने का मतलब होता है इस आदमी का तुला लग्न है। तुला लग्न में चित्रा, स्वाति और विशाखा ये तीन नक्षत्र होंगे, ऐसा सोचना है। मैं क्रमशः आपको दोबारा बताता हूं। फर्स्ट हाउस यानी पहला राशि मेष राशि में, जो मेष राशि है, जैसे हमने देखा था ना कि भाई प्रत्येक राशि में नौ चरण होते हैं। कितने चरण होते हैं प्रत्येक राशि में? कितने चरण होते हैं? नौ चरण होते हैं। नक्षत्रों के नौ चरण होंगे, ठीक है। प्रत्येक नक्षत्र के नौ चरण होंगे, प्रत्येक राशि में राशि के नौ चरण होंगे। नौ नौ चरण करके यहाँ पर राशियों में नक्षत्र को बैठाया हुआ है। आप ध्यान से देखिएगा, समझ में ना आए तो पूछ लेना। मेष राशि में अश्विनी नक्षत्र के चार चरण, कल हम लोगों ने चरण पढ़े थे। भरणी नक्षत्र के चार चरण, कितना चरण हुआ? आठ हो गया। कृतिका नक्षत्र का एक चरण कितना हुआ? चार दूना आठ और एक कितना हुआ? नौ हो गया। तो मेष राशि में नौ चरण होंगे, जिसमें से चार चरण अश्विनी का, चार चरण भरणी का, एक चरण कृतिका का। चरण यानी उसके पाद, पाद भी हम इसको कहते हैं।
आ रहा यहां तक समझ में आया? हाँ जी आया समझ में? इतना समझ लो, बारह खाने हैं, ये बारह हाउस है, प्रत्येक हाउस के लिए एक एक राशि डिसाइड हो गया। प्रत्येक राशि में जो nakshatra है वो चरण के हिसाब से क्रमशः डिसाइड होगा। पहले नौ चरण मेष राशि को जाएगा, उस नौ चरण में चार चरण अश्विनी का, चार चरण भरणी का, अब कितना रह गया एक चरण, तो वह हो गया कृतिका का, कृतिका का एक चरण। ये नौ चरण हो गया हमारे मेष राशि का। अगर किसी आदमी का मेष राशि में जन्म हुआ है, इसका मतलब है चंद्रमा मेष राशि में, चंद्रमा जिस राशि में रहता है उसी राशि में जन्म हुआ, उसी nakshatra में जन्म हुआ है, राशि में जन्म हुआ, ऐसा हम मानेंगे। कुंडली देखते वक्त जिस किसी भी व्यक्ति के कुंडली में चंद्रमा जिस हाउस, जिस राशि में होता है, उस व्यक्ति का वही जन्म राशि होता है। आया समझ में? अब nakshatra क्या होगा? अगर उसका मेष लग्न में जन्म हुआ है, मेष राशि में, तो या अश्विनी हो सकता है, या भरणी हो सकता है, या कृतिका हो सकता है। क्या हो सकता है? या अश्विनी।
अभी सर बोला था ना, दोबारा दोबारा बोलना।
हाँ, किसी किसी आदमी का किसी आदमी का कुंडली देखते वक्त चंद्रमा जिस राशि में होता है, अब आप लोगों के अपने अपने कुंडली होगा तो उसको देखिए जरा, जैसे मैं स्क्रीन शेयर करूंगा, आप लोगों का कुंडली में चंद्रमा किस राशि में है देखिए,
इसका जन्म किस राशि में होता है, क्या होता है, चंद्रमा कहाँ होता है?
मीन राशि गुरु जी।
मीन राशि में है। मीन राशि में होने का मतलब देखिए यहाँ पर मीन राशि में कौन कौन से nakshatra आ गया? पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद, रेवती आ गया। ये किसी का भी कुंडली आप लोगों को स्क्रीन शेयर हो रहा है कि नहीं? ये देखिए जरा, अब यहाँ पर बताइए चंद्रमा कितने नंबर के राशि में बैठा है?
तुला में।
कौन से नंबर है वो?
सातवां।
सात है। सात का मतलब कौन सा राशि हो गया? कौन सा हो गया? तुला हो गया, है ना। आप देखिए जरा तुला राशि में कौन कौन से नक्षत्र हम लोगों ने कहा था, मैंने फोटो भेजा है आप लोगों को। कौन कौन सा नक्षत्र कहा था मैंने तुला राशि में, कौन कौन से नक्षत्र आप लोगों ने स्क्रीनशॉट किया कि नहीं? फोटो देखिए जरा, तुला राशि में कौन कौन सा नक्षत्र है? चित्रा,
चित्रा और विशाखा।
चंद्रमा तो यहाँ पे उसमें बैठा है ना, मकर में।
हाँ,
चंद्रमा तो मकर राशि पे बैठा है ना, यहाँ पे मकर है ना, उसको जो आपके भेजा है।
कैसे मकर राशि में कैसे बैठा है? चंद्रमा जहां पर च लिखा है वो चंद्रमा है।
हाँ, ये छह लिखा है, सातवें नंबर पे भी लिखा है ये,
हाँ, सातवें नंबर में लिखने का मतलब वो तुला राशि में आ गया।
वो मकर हो गया ना।
मैंने कहा था एक यानी मेष, दो यानी वृष, तीन यानी मिथुन, ऐसे करके राशि को गिनिए।
सर ये जो एक दो नंबर है ये राशि के हिसाब से नंबर है।
राशि है, ये राशि है। अब यह नंबर जो है अलग अलग व्यक्ति की कुंडली में चेंज होता रहता है, किसी की कुछ किसी की कुछ, जैसा उसका nakshatra, उसका जिस जिस समय उसका जन्म हुआ होगा उस समय जो लग्न होगा उस लग्न के हिसाब से उसका राशि चेंज हो जाएगा। तो यहाँ सेवन लिखा है, सेवन नंबर में चंद्रमा है, इसका मतलब है तुला राशि में चंद्रमा आ गया। इसका मतलब तुला राशि में चंद्रमा आने का मतलब किस नक्षत्र में हो सकता है? मैंने कौन कौन सा नक्षत्र बताया था तुला राशि में, बताइए? तुला राशि
चित्रा,
तुला में मंगल, राहु,
चित्र,
विशाखा,
गुरु,
चित्रा, स्वाति, विशाखा।
स्वाति और विशाखा।
विशाखा, विशाखा।
चित्रा के तीसरा चौथा चरण, स्वाति का चार चरण, चित्रा का दो चरण, यानी तीसरे और चौथे चरण चित्रा का, स्वाति का चार चरण, सात हो गया, विशाखा का तीन चरण, द चार पाँच छः सात।
गुरु जी ये चरण वाली चीज समझ
स्वाति का नहीं लिखा हुआ, स्वाति का चरण नहीं लिखा सर इसमें।
हाँ हाँ जी, क्या कह रहे हैं?
ये चरण वाली चीज समझ नहीं आ रही है, क्या है, कैसे पता चलेगा?
स्वाति
स्वाति का कुछ नहीं लिखा है, चरण समझ में नहीं आया?
जैसे तीन। जी।
हाँ नहीं आया, पूछना है। देखो स्वाति का जहां पर लिखा नहीं है ना उसका चार चरण लेना है, समझ लो वो चार है। देखो यहाँ पर मैं अभी आपको मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ दोबारा, मेरा लैपटॉप में से स्क्रीन शेयर करता हूँ। जो आप लोगों को मैंने फोटो भेजा था उस फोटो को एक बार ध्यान से देखिए जरा।
जब तक समझ में नहीं आता है तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे, वहीं पर बैठे रहेंगे। क्योंकि ये जो चीज हम पढ़ रहे, मैंने बताया था मैं बहुत जल्द आप लोगों को सिखाऊंगा, लेकिन इसको जब तक समझेंगे नहीं तब तक बात नहीं बनेगी। मैं दोबारा दिखा रहा हूं आपको, देखो, जब तक समझ में नहीं आता तब तक। देखिए, वन यानी मेष, मेष राशि में तीन nakshatra है। पहला nakshatra, जिस nakshatra में अंक नहीं है उस nakshatra में चार ही जोड़ना है, समझ लो वो पूरा चरण है। उसमें प्रत्येक nakshatra में चार चरण है। कल जैसे हम लोगों ने चूचे चोला अश्विनी लीलू लेलो भरणी जो पढ़ा था हम लोगों ने, वह चरण है, पढ़ा था कि नहीं? उसको हम बोलेंगे चरण। प्रत्येक nakshatra चार चार चरण में होते हैं। ऐसा करके सत्ताईस nakshatra के चार चार चरण करके तीन सौ वो जो उसका जो वृत्ताकार जो है वो उसका तैयार हुआ था। ठीक है, देखो जरा, मेष राशि है, मंगल हो गया इसका, मेष राशि का मालिक है मंगल। अब ये जो फोटो है ना, इसको बढ़िया सा कुछ बना करके उसी को आप वहां किसी में चिपका दो। जब भी कभी बाद में कुंडली देखना होगा तो ये आपके सामने आ जाएगा। इसको सामने रखो, बस बन गई।
लगा।
बस पहले मैं इसको बताता हूँ, फिर देखिए जरा। मेष राशि के अश्विनी, भरणी और कृतिका का एक चरण, जहां नंबर लिखा है ना, प्लीज आप ऑडियो को पहले बंद कर दो जरा सभी लोग। अश्विनी में कहीं ना नंबर नहीं लिखा है, इसका मतलब चार चार चरण इसका हो गया। भरणी में कोई नंबर नहीं है, चार चरण, आठ हो गया। कृतिका में नंबर है कितना है?
सर सबके सबके टोटल नौ चरण है ना?
हाँ,
आपने दूसरा दूसरा भेजा, हाँ। जिसका नहीं लिखा है उसका बाकी बाकी का टोटल कर दो, नौ करने हैं।
प्रत्येक नौ, बस नौ ही करनी है, प्रत्येक राशि में नौ बनाना है हमें, नौ जोड़ना है। तो अश्विनी का चार, भरणी का नंबर नहीं लिखा है, चार जोड़ लो। अश्विनी का चार नंबर नहीं है, भरणी का चार नंबर नहीं है, आठ हो गया। कृतिका में नंबर एक लिखा है तो एक चरण बोल रहा है, तो नौ हो गया। अगर किसी आदमी का मेष लग्न में जन्म हुआ है तो वो या तो हो सकता है अश्विनी में, या वो हो सकता है भरणी में, या हो सकता है कृतिका के पहले चरण में। किसी आदमी का वृष राशि में जन्म हुआ है तो चंद्रमा उसके वृष राशि में दिखेगा।
वृष यानी दो नंबर लिखा होगा। अब वो दो नंबर यहाँ भी हो सकता है, दो नंबर यहाँ भी कहीं भी हो सकता है, टू नंबर कहीं भी लिखा हुआ हो सकता है। वो लग्न के हिसाब से चेंज होता रहता है। जैसे कहते हैं ना, ये जो दुनिया है वो सरकता रहता है, घूमता रहता है ना, सारा ब्रह्मांड घूमता रहता है, तो ये कभी स्थिर नहीं होता है। कभी ये फर्स्ट हाउस में कभी वन होगा, कभी टू होगा, कभी थ्री होगा। जिस समय उसका जन्म होगा उस समय जो लग्न होता है, लग्न उदय उस समय जो होता है वही फर्स्ट हाउस में लिखा जाता है, वही नंबर, और उसके हिसाब से बाकी के नंबर आगे जोड़े जाते हैं। अगर यहाँ मेष लग्न में जन्म होगा तो फर्स्ट हाउस पे मेष वन लिखा रहेगा, फिर two three four five six. तुला लग्न में जन्म हुआ है तो फर्स्ट हाउस पे सेवन लिखा रहेगा, फिर यहाँ eight nine ten eleven twelve ऐसा करके रहेगा। ठीक है। अब देखो दूसरे सेकंड हाउस में कौन कौन से हैं। दो नंबर का मालिक, दो नंबर का मतलब है वृष राशि। <clears throat> वृष राशि का मालिक कौन है? शुक्र। इस चार्ट से हम बहुत सारी चीजें यहाँ समझ सकते हैं। शुक्र हो गया। देखिए जरा नंबर लिखा हुआ है यहाँ, कृतिका का तीन चरण, दूसरा, तीसरा और चौथा। पहला तो मेष लग्न में आ ही गया, कितना बज गया? तीन बज गया, तो तीन यहाँ पर आ गया, दो तीन चार के रूप में, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ चरण। रोहिणी में कोई नंबर नहीं है, इसीलिए इस राशि में रोहिणी का चार चरण हो गया। चार और तीन कितना हुआ? मृगशिरा नक्षत्र का दो चरण, क्योंकि अब दो ही चाहिए,
गैस।
पहला और दूसरा चरण। शंभुना ऑडियो को आप बंद करो जरा, शंभुना जी ऑडियो बंद करिए। तो वृष राशि में क्या हो गया? कृतिका का तीन चरण, रोहिणी का चार चरण, मृगशिरा का दो चरण, कुल नौ चरण हो गया। तो वृष राशि जिसका मालिक है शुक्र, कृतिका, रोहिणी और मृगशिरा नक्षत्र का भी मालिक हो गया, ये भी ख्याल रखना। अश्विनी, भरणी और कृतिका के पहले चरण का मालिक कौन हो गया? मेष। मेष हो गया, ये ध्यान देना। इसका मालिक है मेष, इस इन नक्षत्रों का मालिक है मेष, क्योंकि मेष राशि में ये नक्षत्र आते हैं। अब इसके मालिक एक और भी है <clears throat> नक्षत्रों के हिसाब से, जैसे अश्विनी का मालिक है केतु, भरणी का मालिक है शुक्र, कृतिका का मालिक है सूर्य। ये तो हम कल पढ़ते आ चुके हैं ना, कल मैंने नोट कराया था ना, कृतिका को सूर्य है तो रोहिणी को क्या हो गया? चंद्रमा। तो आचम भौरा ब्रीसम भूकेशु नोट किए होंगे आप लोगों ने। देखो वही चीज तो यहाँ पर हम इसको क्रमशः जोड़ रहे। कृतिका का सूर्य, रोहिणी का चंद्रमा, मृगशिरा का मंगल।
आर्द्रा का राहु, पुनर्वसु का बृहस्पति। जो हमने कल पढ़े थे उसको हमने एक लाइन से पढ़े थे, आज हम उसको बारह भाव के अंदर रख करके पढ़ रहे हैं। कल के और आज के स्टडी में बस इतनी फर्क है। अब इसको देख करके कोई मुझे बताइए कि थ्री जहां लिखा है इसका मतलब है मिथुन राशि, इसका मालिक है बुध। मिथुन राशि का मालिक है बुध, यानी मिथुन राशि कहीं पर भी होगा तो उसका स्वामी, स्वामी का मतलब है उसको प्रभावित करने वाला है, उसका अपना हाउस है। कौन है मालिक? बुध है। तो बुध अगर नीच होगा तो मिथुन राशि उससे प्रभावित होगा। मिथुन राशि में अच्छे ग्रह होंगे तो बुध उससे प्रभावित होगा, बुरे ग्रह होंगे तो बुध उससे प्रभावित होगा, क्योंकि ये उसका खुद का घर है। इस मिथुन राशि में तीन nakshatra है, एक का नाम है मृगशिरा, दूसरे का नाम है आर्द्रा, तीसरे का नाम है पुनर्वसु। मृगशिरा nakshatra का मालिक है मंगल, आर्द्रा का मालिक है राहु, पुनर्वसु का मालिक है बृहस्पति। ये हम कल पढ़ते आ चुके हैं। मिथुन राशि में मृगशिरा का दो nakshatra, दो चरण, आर्द्रा का चार चरण और पुनर्वसु का तीन चरण। तो कितना हो गया? चार तिया सात, मृगशिरा का दो जोड़ दो तो नौ हो गया। तो प्रत्येक राशि में नौ चरण ही हमें रखना है। तो मिथुन राशि में मृगशिरा, आर्द्रा और पुनर्वसु। मृगशिरा का मालिक है मंगल, आर्द्रा का मालिक है राहु, पुनर्वसु का मालिक। बिल्कुल सिंपल है, अति सहज है। इसको बच्चों की तरह जैसे हम पढ़ने और पढ़ाने से समझ समझ सकते हो, क्योंकि अभी तो हाँ जी
गुरुजी गुरुजी ये तीन चार लिखा है, ये तीसरा चौथा चरण कहाँ आएगा?
हाँ तीसरा, और देखो मृगशिरा का पहला और दूसरा चरण तो वृष राशि में ही आ गया। आया कि नहीं आया? ऊपर देखो, आया ना, ये देखो ना, दो और एक और दो तो आ ही गया। अब मृगशिरा में कौन सा बचा? तीन और चार, तीसरा और चौथा चरण, तो उसे मिथुन राशि में आ गया। पुनर्वसु में एक दो तीन हो गया। अब कितना चरण बच गया पुनर्वसु का बताइए? एक, एक चरण, चौथा चरण बच गया।
चौथा।
तो चौथा चरण देखो यहाँ पर पुनर्वसु फोर लिखा है, यहाँ पर फोर नंबर यानी कर्क राशि। कर्क राशि का मालिक है चंद्रमा। ये पेज बहुत अच्छा रहेगा, इसको आप लोग रखो, ये बहुत आपको समझ में आएगा। इस इसी से ही हमेशा हम इसको स्टडी करते रहेंगे। ये पेज बहुत महत्व का है, इसको एक फोटोकॉपी निकाल करके सामने रख लो।
कर्क राशि का मालिक है चंद्रमा। पुनर्वसु का तीन चरण ऊपर लग चुका है, अब एक बज गया तो वो एक कर्क राशि में आ गया। बाकी दोनों नक्षत्र पुष्य और श्लेषा के कोई नंबर नहीं है, इसका मतलब चार चार चरण। तो पुष्य के चार, श्लेषा के चार, आठ हो गया। पुनर्वसु का एक, कितना हो गया टोटल? नौ हो गया। पुनर्वसु का मालिक है बृहस्पति, पुष्य का मालिक है शनि, श्लेषा का मालिक है बुध। सीधी सी बात है। तो फोर नंबर वाला जो राशि है उस राशि का नाम है कर्क, उसका मालिक है चंद्रमा। इसमें तीन नक्षत्र है, पुनर्वसु का पहला चरण, चौथा चरण, पुष्य और श्लेषा का पूरा पूरा कर्क राशि हो गया। अब आ गया पांचवें नंबर में, राशि का नाम है सिंह, मालिक का नाम है सूर्य। अब देखो जरा, नौ चरण से ऊपर हमारा काम खत्म हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? पुनर्वसु, पुष्य, श्लेषा। अब यहाँ क्या होगा? मघा, पूर्व फाल्गुनी और उत्तर फाल्गुनी। मघा, पूर्व फाल्गुनी और उत्तर फाल्गुनी। अच्छा, यह नंबर यहाँ लिखा नहीं है, ठीक है, उत्तर फाल्गुनी में वन लिखना चाहिए था, लिखा नहीं है, तो इसको आप लोग ख्याल रखना। तो मघा का चार चरण, पूर्व फाल्गुनी का चार चरण, आठ हो गया। अब एक चाहिए, नौ बनाना है, तो उत्तर फाल्गुनी में एक चरण हमने लिया सिंह राशि में, ठीक है। तो फाइव का मतलब है सिंह राशि, जिसका मालिक है सूर्य। देखो सामने सामने लिखा है, मघा नक्षत्र, पूर्व फाल्गुनी, दोनों के चार चार आठ हो गया। उत्तर फाल्गुनी का एक बज गया नौ होने में। मघा का मालिक है केतु, पूर्व फाल्गुनी का मालिक है शुक्र, उत्तर फाल्गुनी का मालिक है सूर्य। तो ये नौ चरण यहाँ हो गए। अब देखो उत्तर फाल्गुनी जो है, उत्तर फाल्गुनी यहाँ लगी गया, लग गया ना, उत्तर फाल्गुनी का एक चरण सिंह राशि में लगा। अब बच गया कन्या राशि। कन्या राशि का मतलब सिक्स का मतलब है कन्या राशि, ठीक है। सिक्स का मतलब क्या है? कन्या राशि। कन्या राशि का मालिक है बुध।
ठीक है, तो सिक्स का मतलब है कन्या राशि जिसका मालिक है बुध। इसमें तीन नक्षत्र है, उत्तर फाल्गुनी जिसका मालिक है सूर्य, हस्त जिसका मालिक है चंद्रमा, चित्रा जिसका मालिक है मंगल। अब ये सूत्र पहले समझ लो, उसके बाद देखना कितने फटाफट काम होता है, बस इसको समझना है। उत्तर फाल्गुनी का ये सिंह राशि में एक चरण आ चुका है, कितना बचा? तीन बज गया। दूसरे, तीसरे और चौथे ये चरण यहाँ आ गया। हस्त में कोई नंबर नहीं है तो चार चरण हो गया, चार तिया सात हो गया। अब दो चाहिए तो चित्रा में दो चरण, पहला और दूसरा। उत्तर फाल्गुनी का मालिक है सूर्य, हस्त का मालिक है चंद्रमा, चित्रा का मालिक है मंगल। ये छह यानी कन्या राशि में हमने इसको देखा। अब आ गया हमारा तुला राशि। सेवन का मतलब है तुला, जहां सेवन लिखा हुआ रहेगा वह है तुला राशि। तुला राशि का मालिक है शुक्र, शुक्र है ना। इसमें तीन नक्षत्र। अब देखो प्रत्येक राशि में आपको तीन तीन नक्षत्र दिखाई दे रहा होगा, कहीं दो नहीं है, कहीं चार नहीं है। हाँ, इतना है कि चरण जो है आगे पीछे हो रहा है। अब देखो चित्रा का दो चरण तो यहाँ आ ही गया, अब दो बज गया, तीसरे और चौथा, तो ये दो हो गया। स्वाति का चार है और विशाखा का चार, पांच छह सात है। अब सात में तीन जोड़ोगे छह हो गया है ना, छह है, छह में तीन जोड़ा तो नौ हो गया। चित्रा का दो, स्वाति का चार, विशाखा का तीन। विशाखा का मालिक है बृहस्पति, स्वाति का राहु, चित्रा का मंगल। अब ये मालिक देखने का मतलब क्या है वो मैं आपको आज ही के क्लास में समझाऊंगा, ताकि आपको थोड़ा थोड़ा रोज रोज जिस बात को हम बाद में प्रिडिक्शन करते वक्त समझने वाले हैं उस बात को आज ही से हम समझना शुरू करेंगे। <clears throat> वृश्चिक एट का मतलब है वृश्चिक राशि, एट का मतलब है वृश्चिक, जिसका मालिक है मंगल, जिसमें तीन नक्षत्र है, विशाखा, अनुराधा, ज्येष्ठा। विशाखा का मालिक है बृहस्पति, अनुराधा का मालिक है शनि, ज्येष्ठा का मालिक है बुध। विशाखा का मालिक है बृहस्पति, अनुराधा का शनि और ज्येष्ठा का है बुध। तो विशाखा के तीन चरण तो ऊपर चला ही गया, एक बज गया तो चौथा चरण यहाँ आ गया वृश्चिक राशि में, बाकी दोनों का चार चार चरण, आठ और एक नौ। आप देखिए जरा यहाँ पर नौ नंबर वाला राशि जिसका नाम है धनु, मालिक का नाम है बृहस्पति, तीन nakshatra है, धनु का मालिक है बृहस्पति। तीन nakshatra है, मूल, पूर्वाखाड़ा, उत्तराखाड़ा। मूल nakshatra का मालिक है केतु, पूर्वाखाड़ा का मालिक है शुक्र, उत्तराखाड़ा का मालिक है सूर्य। यहाँ मूल का चार चरण, पूर्वाखाड़ा का चार चरण, आठ हो गया। अब एक ही चरण चाहिए तो उत्तराखाड़ा का एक चरण सूर्य का, उसका मालिक है धनु राशि। अब आ गया दस नंबर, दस नंबर आ गया। दस का मतलब है मकर, मकर राशि। टेन का मतलब है जहां टेन लिखा होगा, अब कुंडली में वो लिखा नहीं होता है, मेष वृष लिखा नहीं होता है, नंबर लिखा होता है। टेन जहां लिखा है समझ लो मकर की बात करें। मकर का मालिक है शनि, उसको उसको नियंत्रित करता है नियंत्रित करता है शनि। तीन nakshatra है, उत्तराखाड़ा एक चरण नीचे आई गया था धनु में, अब बच गया था तीन चरण, श्रवण और धनिष्ठा, श्रवण और धनिष्ठा। यह जो श्रवण है यह नक्षत्रों की सिद्धि के लिए रखा जाता है, श्रवण nakshatra और धनिष्ठा। ठीक है, उत्तराखाड़ा का तीन, श्रवण का चार, धनिष्ठा का दो, नौ हो गया। उत्तराखाड़ा का मालिक है सूर्य, श्रवण का मालिक है चंद्रमा, धनिष्ठा का मालिक है मंगल। दस नंबर हो गया। अब आ गया ग्यारहवां नंबर। ग्यारहवें नंबर का मालिक, इसका राशि का नाम है कुंभ, मालिक है शनि, nakshatra है तीन, धनिष्ठा, शतभिषा और पूर्व भाद्रपद। धनिष्ठा का दो चरण है, पहला दो चरण यहाँ आ ही गया। शतभिषा का दो चरण है, शतभिषा का चार चरण है, पूर्व भाद्रपद का तीन चरण है। तो धनिष्ठा का मालिक है मंगल, शतभिषा का मालिक है राहु, पूर्व भाद्रपद का मालिक है बृहस्पति। नौ चरण कुंभ राशि में आ गया। अब आ गया अंतिम वाला राशि जिसका नाम है मीन। मीन का मतलब है बारह नंबर है, इसका मतलब है मीन राशि। मीन का मालिक है बृहस्पति। तीन nakshatra है, पूर्व भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद और nakshatra का अंतिम वाला nakshatra है रेवती।
पूर्व भाद्रपद का मालिक है बृहस्पति, उत्तर भाद्रपद का मालिक है शनि, रेवती का मालिक है बुध। पूर्व भाद्रपद का चौथा चरण, क्योंकि यहाँ पर तीसरा चरण आ चुका है, अब आ गया उत्तर भाद्रपद और रेवती, चार चार आठ और एक नौ। तो इस तरह से हम लोगों ने बारह खाने बना करके प्रत्येक नक्षत्र को चरण सहित हमने यहाँ पर रखा। अब इसके महत्व क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इसका महत्व क्या है वो मैं बताता हूँ। मैं आपको स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ किसी के कुंडली बना करके, ठीक है। अब कुंडली बनाने की विधि क्या है वो मैं यहाँ से दिखाता हूँ। सिंपल सा कुंडली बनाने का कोई लपड़ झपड़ है ही नहीं। जैसे कि आपने एस्ट्रोसेज निकाला, ये एप्लीकेशन मैंने ये निकाल दिया। अब हम क्या करेंगे, होम में जाएंगे। ये देखिए जहाँ कुंडली लिखा है इसमें जाएंगे तो एक सेकंड, हाँ यहाँ पर आप लोगों का क्वेश्चन था, फिर बताना जरा क्या क्वेश्चन था आपका। पहला भाव क्या बोले?
गुरु जी ये चरण क्या है?
हाँ,
ये चरण क्या है? चरण।
चरण का मतलब है नंबर, नंबर। कल के क्लास में आप आए नहीं, चरण के बारे में कल हमने पढ़ा था।
जी कल नहीं आ पाया।
हाँ, तो ये
गुरुजी मैं भी कल नहीं आ पाया था।
कल क्लास हुई थी रविवार को?
परसों परसों परसों
परसों लिंक नहीं आया था।
देखो, जैसे मैंने कहा था कि हाँ दे दो दे दो दे दो, नहीं रोटी नहीं देना उसको। जैसे मैंने कहा था कि तीन सौ साठ डिग्री का एक भचक्र है, यानी हमारा जो आकाश है वो कितना है, तीन सौ साठ डिग्री का है। कितना है? तीन सौ साठ डिग्री का है, अंश का हम कह सकते हैं। तो कल हम लोगों ने इसके विषय में काफी चर्चा किया था कि एक सेकंड, जो ये चरण है, प्रत्येक nakshatra में चार चार चरण होंगे। कल हम लोग पढ़ते आ चुके हैं ना इसके बारे में। इस बारे में इसके इसके विषय में किसको याद है कल जो हमने पढ़े थे? हाँ जी,
परसों गुरुजी लिंक नहीं आया था।
परसों।
हाँ, लिंक नहीं आया था गुरुजी।
अच्छा, लिंक नहीं आया था। अच्छा
परसों की रिकॉर्डिंग भेजना।
सैटरडे को सैटरडे को लिंक नहीं आया था।
अच्छा,
हाँ सर, लिंक, लिंक नहीं था।
कल मेरा अलग था, ये क्लास का लिंक बना हुआ है ना,
चलो ऊपर चल जाओ।
तो पेज मेरा यहाँ पर नहीं है।
कौन सा पेज? कल परसों परसों वाला गुरुजी
हाँ
मैं शेयर कर दूं?
नहीं नहीं, यहाँ पर से हो गया।
मैंने भेजा था सर वो वाला, देखो उसमें सब कुछ एक जगह कर दिया था मैंने।
बस आप यूं समझ लो कि हाँ, आपने भेजा कुछ अभी?
परसों भेजा था ना मैंने, कल ही भेजा था, सारा एक जगह कर दिया था ना मैंने, आपको भेजा था जब।
अच्छा चलो, उसको मैं तो जो चरण है, प्रत्येक जो nakshatra है सत्ताईस nakshatra होंगे। अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा, आर्द्रा, ऐसा करके सत्ताईस nakshatra होंगे। प्रत्येक nakshatra का चार चरण होगा, चार चरण होगा। चार चरण का मतलब है जैसे कि हमारा जो इंची टेप होता है, उस टेप में वन टू थ्री लिखा होता है, पता है कि नहीं होता? और उसके बीच में सब नंबर भी होते हैं ना, डंडे से जो खींचा हुआ होता है। तो हमारा जो आकाश वृत्त है, एक सौ साठ डिग्री का जो आकाश वृत्त है, उस आकाश वृत्त,
मैंने आपको भेजा है, देखो ये, हाँ ये वाला।
नहीं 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 ये नहीं ये नहीं, आकाश वृत्त को हमें समझने के लिए, उस आकाश वृत्त को समझने के लिए कि भाई सत्ताईस भाग है, तीन सौ साठ को हमने सत्ताईस भाग में विभक्त किया, डिवाइडेड किया, ये एक है ना। सबसे पहले तो हमने बारह भाग में बांटा, मेष वृष मिथुन करके बारह राशियों में हमने उस सत्ताईस को, उस तीन सौ साठ डिग्री को हमने किया था। तो कितना कितना अंश आया था? तीस तीस अंश आया था, है ना प्रकाश जी? उसके बाद सत्ताईस nakshatra,
हाँ जी हाँ जी।
सत्ताईस nakshatra में कितना आया था? तेरह अंश बीस कला आया था। कितने आया था? सत्ताईस nakshatra में। अब उस तीन सौ साठ में सत्ताईस nakshatra का मतलब है तेरह अंश बीस कला, इतना आया था। और प्रत्येक nakshatra को भी हम अगर एक छोटे स्वरूप में देखेंगे, उसको भी अगर हम मैपिंग करेंगे तो कितना आता है उसमें? तीन बीस समथिंग आता है। प्रकाश जी कल मैंने पढ़ाया था, तीन बीस आता है।
किसमें सर?
प्रत्येक nakshatra के प्रत्येक चरण का जो मान है तीन सौ साठ में तीन बीस है, तीन बीस
तीन अंश बीस कला, तीन अंश बीस कला, तीन अंश बीस कला।
हाँ हाँ हाँ, तीन अंश बीस कला जो है प्रत्येक nakshatra के चरण का। अभी समझ में आया आपको? एक पूरा आकाश है, उस आकाश को सबसे पहले हम लोगों ने तीस तीस अंश में तीन सौ साठ अंश का गोल है, एक राउंड है, उसको हम लोगों ने बारह भाग में बांटा तो तीस तीस अंश में बारह जगह में बारह राशियां हमने रख दिया। प्रत्येक राशि को हमने तीस अंश दिया। प्रत्येक राशि को हमने नौ चरण, सत्ताईस nakshatra में से नौ नौ चरण हमने दिया है। और प्रत्येक चरण का जो मान है तीस तीन पॉइंट बीस है, तीन अंश बीस कला, तो तेरह पॉइंट बीस अंश, तेरह अंश बीस कला, ये एक nakshatra का इतना बन जाता है। ठीक है, इतना ये बन जाता है। तो वही चरण का मतलब वही है कि जो आकाश है उस आकाश को हम कैलकुलेशन करने के लिए एक अत्यंत सूक्ष्म उसकी जो ड्यूरेशन है, उसकी जो क्षेत्र है, उसको नापने के लिए, देखने के लिए nakshatra का चरण हमने रख दिया। समझ में आया ईसुकांत भगवान जी?
जी गुरुजी।
हाँ, अब देखो, अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ मैं। ओके, अच्छा स्क्रीन शेयर हो। अभी हम लोगों ने क्या देखा यहाँ पर, नक्षत्रों के बारे में हमने देखा था कि किस कौन से नंबर वाले राशि का नंबर का क्या राशि का नाम है और उसमें नौ चरण होगा, तो कौन कौन से nakshatra का कौन कौन सा चरण किस किस राशि में सेट होगा, इसके बारे में हमने देखा देखा। अभी देखो, मान लीजिए किसी आदमी का नाम है एक्स या उसका नाम है के एच ए, कुछ भी नाम रख लो, और इसका जन्म आज ही के दिन हुआ था। अब देखो नक्षत्रों का क्या मायने होता है। मैंने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर रख दिया सत्रह जून दो हज़ार चौबीस, टाइम मैंने यहाँ पर भर दिया, और जलंधर में यहाँ पर कर दूंगा, चलो जलंधर कर दूंगा।
जालंधर हो गया। Time of birth, date of birth, ये सारा मैंने भर दिया। उसके बाद यहाँ मैं कुंडली दिखाइए, मैं क्लिक किया। अब देखिए जहां लॉ लिखा है उसका मतलब है लग्न। कितना नंबर है लॉ में?
दस।
दस लिखा है। दस लिखने का मतलब क्या है?
मकर।
मकर राशि। सभी लोग इस बात को समझ रहे हैं कि नहीं? दस लिखने का मतलब क्या है?
जी जी सर, जी सर।
मकर राशि है। इस मकर राशि का मालिक का नाम क्या है भला?
शनि।
शनि है। अब देखो उस शनि वाले जो मकर राशि है उस दस नंबर में कौन कौन सा नक्षत्र आ गया? आप लोगों को मैंने कहा था कि इसको स्क्रीनशॉट करके रख लेना। दस नंबर में मकर राशि है, उसका मालिक है शनि, तो नक्षत्र कौन सा आ गया? उत्तराखाड़ा, श्रवण, धनिष्ठा।
उत्तर फाल्गुनी, श्रवण और घनिष्ठा।
उत्तराखाड़ा, श्रवण, धनिष्ठा। उत्तरखाड़ा, श्रवण, धनिष्ठा।
गुरुजी उसकी राशि तो तुला।
उत्तरखाड़ा के तीन चरण, दो, तीन, चार, श्रवण को चार चरण और धनिष्ठा का दो चरण। ठीक है, अब मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। देखो जरा ऊपर लग्न लिखा है ना, सब लोग देख पा रहे हो?
माइक बंद कर दो, आपने माइक खुला के बनवारी क्या रहा हूँ।
सभी लोग जरा बनवारी शर्मा जी आप जरा माइक को बंद करिए। सीधी सी बात है, अभी हम यहाँ पर कुंडली देख रहे हैं। अब यहाँ पर शनि कौन है? लग्न का मालिक है। लग्न का मालिक कौन है? शनि है। अब हम क्या देखने वाले हैं भैया, शनि किस नक्षत्र में है? एक चीज ख्याल रखना, जो ग्रह जिस नक्षत्र में गया है उस नक्षत्र के मालिक का प्रभाव स्पेसिफिक रूप से उस ग्रह के ऊपर होगा। क्या बोला मैंने? जो ग्रह जिस नक्षत्र में गया रहेगा उस नक्षत्र का जो मालिक है उस मालिक ग्रह का प्रभाव उस राशि का मालिक जो ग्रह है उसके ऊपर रहेगा। जैसे शनि का मालिक कौन है? आ, मकर का राशि कौन, राशि का मालिक कौन है? शनि है। शनि इस कुंडली में कैसे ही कंडीशन में क्यों ना हो, शनि जिस nakshatra में गया है उस nakshatra के मालिक के प्रभाव से प्रभावित होगा। आशा कुमारी जी अगर पाकिस्तान में जाएंगे तो पाकिस्तान के हिसाब से खान पीन और रहन सहन रहेगा।
जी सर।
इंग्लैंड में जाएंगे तो इंग्लैंड के हिसाब से रहेगा। इंग्लैंड में जाएंगे तो फराटेदार चश्मा लगा के इंग्लिश बोलेंगे। पाकिस्तान में जाएंगे तो क्या बोलेंगे
पाकिस्तानी।
उर्दू बोलेंगे।
गुरुजी,
या ऐसा कुछ बोलेंगे, जो भी वहाँ का व्यवस्था होगा वो करेंगे। इतना।
गुरुजी ये लगन से देखेंगे या चंद्रमा से देखेंगे?
हाँ जी,
ये चीज हमेशा लगन में देखेंगे या चंद्रमा से देखेंगे?
कौन सा चीज?
क्योंकि राशि तो तुला बनेगी ना इनकी।
नहीं नहीं, अभी हम शनि के ऊपर बात कर रहे हैं जी। मैं यहाँ पर चंद्रमा की भी बात कर रहा हूँ, अभी मैं शनि ग्रह के बारे में बात कर रहा हूँ। आप देखिए जरा, शनि का मालिक शनि जो है लग्नेश की मैं बात कर रहा हूँ। कभी भी कुंडली देखते वक्त जो लग्न है वो सबसे महत्वपूर्ण एक स्थान रहता है, और उस लग्न में जो नंबर है, जैसे यहाँ मकर है, टेन है, तो उसका कुंडली में सबसे बड़ा रोल रहेगा। हमें पहले देखना होगा कि फर्स्ट हाउस में जो नंबर है उसका मालिक किस nakshatra में गया है। तो हम यहाँ लग्न में क्लिक करेंगे ऊपर तो इस तरह से आएगा, और ग्रह स्थिति में क्लिक करेंगे तो देखिए जरा शनि किस nakshatra में गया है। शनि गया है पूर्व भाद्रपद के दूसरे चरण में। कहाँ गया है? पूर्व भाद्रपद के दूसरे चरण में। कहाँ गया है? पूर्व भाद्रपद के दूसरे चरण में। पूर्व भाद्रपद के दूसरे चरण का मालिक कौन है? पूर्व भाद्रपद का जो राशि है वो कौन सा राशि है? बताइए बताइए।
कुंभ राशि क्या गुरुजी?
हाँ, कौन सा राशि है? कुंभ राशि है, है ना? कुंभ राशि है। मैं सही बोल रहा हूं कि नहीं?
ये कैसे पता चला गुरुजी?
अरे तो मैंने अभी पहले आपको यहाँ पर दिखाया नहीं था, यहाँ पर ये आपको मैंने इतने देर तक पढ़ाया, अभी स्क्रीन शेयर करके मैंने,
पूर्व भाद्रपद मीन में भी है एक चरण तो।
हाँ ये मैंने आपको पढ़ाया था ना, ये देखिए जरा, ये देखिए जरा, पूर्व भाद्रपद पूभा लिखा है,
कुंभ कुंभ राशि है गुरुजी, कुंभ राशि है।
कुंभ राशि हो गया। पूर्व भाद्रपद का राशि किस राशि में आ गया?
मीन में भी तो है गुरुजी, मीन में भी है।
मीन में।
पूर्व
कुंभ राशि में आ गया गुरुजी और दूसरे चरण में आ गया।
पूर्व भाद्रपद के किस nakshatra में गया है? अभी देखो ना यहाँ पर किस nakshatra के किस चरण में है? पूर्व भाद्रपद के दूसरे चरण में है। तो अब यहाँ पर हमने क्या देखा, दूसरे चरण में कौन सा राशि है? एक दो तीन, पहला दूसरा और तीसरा चरण जो है कुंभ राशि है, चौथा चरण है मीन राशि। इसका मतलब है इस आज,
गुरु जी ये फि, ये फिक्स रहता है, ये चीज फिक्स है, ये चीज फिक्स रहती है, बस में से पता करना है बस खाली।
हाँ हाँ, इसका मतलब हम क्या कहेंगे कि भैया आपकी कुंडली में शनि मीन राशि में जाने वाला है या जाने वाला था, कुंभ ही राशि में आ गया, कुंभ राशि के अंतिम अवस्था में पहुंच गया, निकलने वाला है। अब एक सूत्र नोट करो, बीच बीच में हम ना फलादेश के ऊपर ज्यादा फोकस कर रहे हैं। किसी व्यक्ति के कुंडली में शनि जब प्रारंभ होता है तो कष्ट देता है, जब खत्म होने वाला होता है तो सुख देता है, क्योंकि शनि इंसान के जीवन में न्याय को देने वाला होता है। पहले ठोक पीट करके उस आदमी को क्लीन करने का प्रयास करता है और बाद में सफलता प्रदान करता है। मगर राहु जब शुरू होता है तो राहु इंसान को सुख देता है, जब निकलने वाला होता है तो दुख देके जाता है। हमेशा कहीं भी यह सूत्र आप लगा सकते हो, नोट करिएगा। शनि जब शुरू होता है, हाँ
गुरुजी मेरी जैसे साढ़े सात ही चल रही है अभी, तो यही इसका मतलब यही है।
हाँ शनि जब शुरू होता है तो दुख देता है, राहु जब शुरू होता है तो सुख देता है। शनि जब निकलता है तो सुख दे के निकलता है, राहु जब निकलता है तो दुख देकर निकलता है। ये चीज हो गया। अब देखिए जरा किस nakshatra में है ये शनि। अगर किसी के समझ में नहीं आया तो मुझे पूछ लेना, और बिल्कुल उसी बात को मैं बार बार मैं दोहरा रहा हूँ। शनि किस nakshatra में है? पूर्व भाद्रपद के दूसरे चरण में है।
कुंभ राशि में। मीन राशि वाला चरण पूर्व भाद्रपद का कौन सा है बताइए? क्या पढ़ा था हमने मीन राशि में पूर्व?
दूसरा चरण है गुरुजी।
चौ, चौथा चरण।
हाँ, चौथा चरण। तो शनि अभी पूर्व भाद्रपद के किस चरण में है? दूसरा चरण में है। दूसरा चरण का मतलब है अभी मीन राशि में गया नहीं है। किस राशि में गया है? कुंभ राशि में। अब देखो पूर्व भाद्रपद का उस नक्षत्र का मालिक कौन है
बृहस्पति,
बताइए? पूर्व भाद्रपद नक्षत्र का मालिक कौन है?
बृहस्पति।
गुरु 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 जी।
गुरु है, गुरु है।
गुरु गुरु गुरु।
अब रोज ही इसको पढ़ना है हम लोगों ने, और ये तो याद किए बगैर मजा नहीं आएगा। चलो याद ना भी हो तो सामने लिख करके रख लेना, जैसे ही मैं पूछूं फटाक से जवाब देना। जो सबसे पहले जवाब देगा उसको मैं एक गिफ्ट दूंगा। अच्छा, तो पूर्व भाद्रपद का मालिक है बृहस्पति, चाहे वो पहले चरण का हो चाहे दूसरे, तीसरे, चौथे, पूरा समूचा पूर्व भाद्रपद का मालिक है बृहस्पति। तो अब इसका मतलब क्या हो गया? शनि इसका लग्नेश है। अब फिर दोबारा हम आएंगे इसी कुंडली में, इस कुंडली में आएंगे और समझने का प्रयास करेंगे। मान लीजिए इस आदमी का अभी शनि का दशा चल रहा है और शनि इसका फर्स्ट हाउस का मालिक है। फर्स्ट हाउस यानी लग्न, लग्न का मालिक चाहे कैसा ही क्यों ना हो वह अच्छा होता है, चाहे कैसा ही क्यों ना हो। अब वह शनि किसके नक्षत्र में बैठा है? किस ग्रह के नक्षत्र में बैठा है?
गुरु के, गुरु के।
गुरु गुरु ग्रह के, बृहस्पति के।
गुरु के नक्षत्र में बैठा है कि नहीं? उन्हीं के दूसरे चरण में बैठा है।
जी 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 गुरु।
तो हमने क्या देखा भैया, आपका जो शनि है वो बृहस्पति के नक्षत्र में बैठा है। अब हम कहेंगे महाराज यह जो शनि है आपके जीवन में क्या लेकर के आएगा? संपत्ति लेके आएगा।
दुख लेके आएगा पहले।
क्या लेके आएगा? संपत्ति लेके आएगा।
गुरु जी पहले दुख देगा ना। आप
नहीं नहीं,
शिक्षा।
गुरु जी ये पूछना था, पहले आपने कहा कि वो दुख देगा पहले, उसके बाद वो सुख देगा।
मैं बता रहा हूं ना, बता रहा हूं। मैंने सबसे पहले ये कहा था कि शनि जिस नक्षत्र में बैठा है उस नक्षत्र के मालिक के हिसाब से फल देता है, उस नक्षत्र के मालिक के हिसाब से फल देता है। अब अगर एक पापी दूसरे पापी के पास मिल जाए, एक चोर दूसरे चोर के साथ मिल जाए तो क्या होगा? बड़ा लुटेरा होगा। मगर एक चोर एक सिपाही के साथ मिल गया, अब क्या होगा? चोरी में कुछ डरेगा। शनि है शुभ पापी ग्रह, बृहस्पति है शुभ ग्रह। इसके बारे में अभी हम बाद में बात करेंगे, लेकिन मैं इस बार पढ़ाते वक्त आप लोगों को ना हमेशा फलादेश के तरफ लेके जाऊंगा, जो बहुत सटीक होगा, सहज होगा। मैं जिस चीज़ को ज़्यादा फोकस करता हूँ, कोई लपड़ा जपड़ा नहीं है, सीधी सी बात है भैया। कौन सा दशा चल रहा है? शनि का। किस nakshatra में है? बृहस्पति के nakshatra में। बृहस्पति का मालिक, बृहस्पति कौन कौन से राशि का मालिक है बताइए जरा। अभी हम लोगों ने पढ़े थे ना बृहस्पति, जो बृहस्पति है कौन?
मीन और धनु।
धनु और मीन।
हाँ,
धनु और मीन।
मीन और धनु।
पूर्व पूर्व भाद्रपद।
मीन और धनु।
राशि है धनु और मीन।
मीन धनु।
धनु और मीन, ये दोनों राशि का मालिक है बृहस्पति। कौन कौन सा nakshatra का मालिक हो सकता है उसे भी ख्याल रखना है। फिलहाल इतना समझ लो, धनु और मीन इन दोनों राशि का मालिक है बृहस्पति। आप देखो इस नक्श इस कुंडली में धनु कहाँ बैठा है? धनु मीन्स नाइन, मीन यानी बृहस्पति बारह, बारह नंबर है मीन और नौ नंबर है धनु। अब शनि जो है बृहस्पति के हिसाब से बेनिफिट देगा, इसका मतलब होता है बृहस्पति का जो घर है, राशि का नंबर जो है जहां जहां का होगा उसके हिसाब से फायदा देगा। बृहस्पति का काम करने वाला है शनि अभी। तो बृहस्पति एक तो देखो कौन कौन से, एक है नौ, एक है बारह, तो कहाँ कहाँ पहुंच गया, किस किस घर का मालिक है बृहस्पति देखिए जरा।
बारहवें
दो नंबर।
तृतीय और द्वादश।
और तीसरे।
हाँ, तो एक है द्वादश, एक है तीन, तीसरा, तो एक है तृतीय हाउस, एक है द्वादश हाउस। अब जो ये शनि है वो द्वादश के माध्यम से और तृतीय के माध्यम से,
गुरु तीसरा तीसरा कैसे हुआ? दूसरे पे ही तो गुरु लिखा है।
तीसरा क्योंकि बारह नंबर तीसरे में है ना, हमें नंबर देखना है हाउस को जानने के लिए, उसको जानने के लिए, मालिक को जानने के लिए नंबर देखना है। बारह नंबर तीसरे में लिखा है तो तीसरे का मालिक हो गया बृहस्पति। नौ नंबर बारह में लिखा है, बारह हाउस में है, द्वादश हाउस में है, तो बृहस्पति जो है वो वहां का मालिक हो गया। अब शनि बृहस्पति के बेनिफिट दे रहा है। बृहस्पति क्या क्या देता है?
बृहस्पति क्या क्या देता है?
शिक्षा, शिक्षा,
ज्ञान, संपत्ति।
धन, विद्या,
है आध्यात्मिक शिक्षा देता है, संपर्क, हाँ,
संपत्ति।
संतान, पति,
स्थिर संपत्ति देता है, संतान देता है। ठीक है, आप देखो जरा, ये
पति और विद्या।
पिता।
सारे और भी बहुत सारी चीजें हैं, अभी हम मोटा मोटी देख रहे हैं, उसके विषय में हम बाद में जाके बहुत विस्तृत चर्चा करेंगे। अभी हम मोटा मोटी देख रहे हैं। यहाँ पर उस nakshatra को समझने के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ अभी, हालांकि यहाँ नहीं आना चाहिए था। यहाँ आने का मेरा मकसद वो nakshatra के उस राशि के बारे में, उस nakshatra के मालिक के बारे में समझाने के लिए मैं यहाँ आया हूँ। अभी हम यहाँ नहीं आ सकते। तो बारह और नौ के मालिक है बृहस्पति, उसके nakshatra में शनि बैठा है। शनि बृहस्पति के हिसाब से फल देने वाला है। अब देखो बृहस्पति एक तो तीसरे का मालिक है और तीसरे स्थान से हम पराक्रम देखते हैं। तो बृहस्पति के माध्यम से शनि पराक्रम के माध्यम से कुछ आर्थिक उन्नति करेगा। और दूसरा है द्वादश हाउस। द्वादश हाउस का मतलब है कुछ मेडिकल लाइन से, कुछ विदेश से संबंधित, इस तरह के स्थान से, इस तरह की जगह से हमें बेनिफिट होगा। वैदेशिक बातों से, या चाहे वो रोजगार हो, चाहे वो कुछ हो, या हॉस्पिटलाइजेशन, द्वादश हाउस हॉस्पिटल से रिलेटेड, या इस तरह की चीजों से हमें शनि बृहस्पति के माध्यम से बेनिफिट देगा। अब बेनिफिट देने वाला कौन है? शनि है ना, बृहस्पति के गुणों को तो लेगा। लेकिन मान लो कि ईशुकांत जी हैं, अब ये खुद तो नकारा है, इनको ना आयुर्वेद पता है, ना ए बी सी डी पता है, ना कुछ पता है, कुछ नहीं पता है। अब ये एक कोई अच्छे गुरु के संपर्क में तो पहुंच गए, पहुंचने से क्या होगा? अगर इनका खुद का दिमाग नहीं है, उस गुरु से मिले हुए ज्ञान को ये खुद में एडजस्ट नहीं कर सकते, खुद से कमजोर है, दिन भर सोते रहते हैं, दिन भर खाते रहते हैं, कुछ करते नहीं है, तो क्या होगा? उस गुरु के चाहे जितना मर्जी प्रताप हो, चाहे उसके जितना मर्जी कुछ भी हो, ईशुकांत जी उसके बेनिफिट नहीं ले सकते। ऐसे ही अगर शनि कमजोर होगा, शनि अगर जैसे यहाँ पर शनि कहाँ बैठा है, लग्नेश होकर के दूसरे घर में, अपने घर में बैठा है, बैठा है कि नहीं बैठा है?
आशा जी माइक बंद कर दो अपना।
हाँ आशा जी प्लीज। हाँ अब देखो शनि कहाँ बैठा है, अपने घर में, सेकंड हाउस में बैठा हुआ है। तो अपने घर में बैठने वाला ग्रह बड़ा अच्छा होता है, पावरफुल होता है।
अपने लिए सोचने वाला होता है। तो शनि में वह कैपेसिटी है कि वह बृहस्पति के बृहस्पति द्वारा बारहवें घर से संबंधित या तीसरे घर से संबंधित या वो पंचम हाउस में बैठा हुआ है, तो फिफ्थ हाउस से संबंधित जो बेनिफिट है शनि उसको उस व्यक्ति के ऊपर छोड़ने वाला है, देने वाला है। तो हम कहेंगे कि भैया आपको या तो एजुकेशन से, या तो विदेश से, या तो पराक्रम से कुछ बेनिफिट मिलेगा, कुछ सुख मिलेगा। बृहस्पति पंचम में है तो भैया अगर वो वैवाहिक जीवन में होगा, संतान उत्पादन के समय रहेगा, तो हम कहेंगे भैया प्रेगनेंसी का टाइम आ गया, क्योंकि बृहस्पति पंचम में बैठा है। ठीक है, आया समझ में? अब ये किस माध्यम से हुआ? उस नक्षत्र के मालिक के माध्यम से। अब यहाँ पर एक और ले लेते हैं, चंद्रमा। चंद्रमा किस नंबर में बैठा है? सेवन नंबर में। कौन सा हाउस है वो हम बाद में देखेंगे, अभी हम नक्षत्र के बारे में समझ रहे हैं। सेवन नंबर में यानी तुला राशि में चंद्रमा बैठ गया। अब तुला राशि में बैठ गया, इसका मतलब वो ये हुआ कि वो कौन कौन से नक्षत्र तुला राशि में पड़ता है वो देखिए जरा। तुला का मालिक है शुक्र, बताइए।
चित्रा स्वाति विशाखा। तुला का नक्षत्र है चित्रा स्वाति विशाखा।
हाँ, चित्रा, स्वाति और विशाखा। तुला का मालिक है शुक्र, चित्रा, स्वाति, विशाखा। चित्रा का मालिक है मंगल, स्वाति का मालिक है राहु, विशाखा का मालिक है बृहस्पति। अब देखने वाली बात है, जो चंद्रमा है चित्रा में है तो मंगल के नक्षत्र से प्रभावित होगा, स्वाति में होगा तो राहु से प्रभावित होगा, विशाखा में है तो बृहस्पति से प्रभावित होगा। ठीक है, अब हम यहाँ क्या देखने वाले हैं, इस चंद्रमा के नक्षत्र को। ये रहा, देखो नक्षत्र का कितना महत्व होता है। देखिए यहाँ पर चंद्रमा किस नक्षत्र में बैठा है? चंद्रमा स्वाति नक्षत्र में बैठा है। कौन सा मालिक हो गया स्वाति का? स्वाति नक्षत्र का मालिक कौन है?
राहु राहु।
राहु। राहु।
राहु है गुरु जी, राहु।
राहु है। अब हम सुनते हैं ना कि भैया चंद्रमा का राहु कट्टर विरोधी है। अब देखो कुंडली कैसे बदल जाता है। सामने से देखो भैया पत्नी स्थान का मालिक है चंद्रमा, कर्म स्थान में बैठा है, क्या बात है भैया, इसकी पत्नी तो बहुत अच्छी होगी। लेकिन पत्नी इसकी उल्टा निकलेगी, क्योंकि चंद्रमा जो पत्नी स्थान का स्वामी है, सेवंथ हाउस में फोर लिखा है, तो चंद्रमा कहाँ का मालिक हुआ? सेवंथ हाउस का, है ना? हुआ कि नहीं हुआ? किसी को समझ में नहीं आया तो बताओ।
चंद्रमा कहाँ का मालिक हुआ? सेवन का। सेवन हाउस में फोर लिखा है, कर्क राशि, चौथा नंबर, चार नंबर जो आपने नोट बनाया है उसको देखिए। चंद्रमा कहाँ जाके बैठा है? शुक्र के घर में, सात नंबर, कर्म स्थान में। अब क्या करेगा ये? कर्म को बनाने बिगाड़ने संबंधित विषय को चंद्रमा देखने वाला है। अब देखो जरा चंद्रमा किस नक्षत्र में बैठा है? स्वाति में। मालिक कौन है? राहु। अब खाम ही खाम चंद्रमा सामने कुंडली में देखो तो चंद्रमा अच्छा दिख रहा है, पीछे से देखो तो चंद्रमा नक्षत्र के वजह से क्या हो गया? बुरा हो गया। चंद्रमा में राहु हमेशा खराब होता है। राहु के नक्षत्र में चंद्रमा चले जाए तो चंद्रमा ग्रहण के अवस्था में आ जाता है। तो पत्नी क्या हो जाएगी? उसकी जो बुद्धि है हमेशा वैसे ही रहेगी, संक्रमित बुद्धि रहेगा। अब देखो राहु कहाँ बैठा है? तीसरे हाउस में। तो राहु कोई अच्छे हाउस में नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से नक्षत्र का बड़ा प्रभाव, इसको इसके ऊपर अभी हम बहुत चर्चा करेंगे, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप हम समझेंगे। लेकिन अभी बस इतना ही समझना हमें है कि कौन सा नंबर का राशि का नाम क्या है, उस राशि के मालिक का नाम क्या है, उस राशि में कौन कौन से नक्षत्र है, उस नक्षत्र के मालिक कौन कौन है, कौन कौन से चरण में वो आता है। आज हम इतना सीखेंगे, समझेंगे, ठीक है। फिर परसों हम लोग क्या देखेंगे, इससे आगे की जो बातें हैं, प्रत्येक नक्षत्र के बारे में जो भी बातें होंगे इसको हम समझेंगे, ठीक है। एक महीने तक बने रहे तो निश्चित आप लोग बहुत जल्द इस चीज को, अभी क्वेश्चंस करिए आप लोग, इसको क्या समझ में नहीं आया
गुरु जी किस हाउस का क्या काम है वो भी पहले हाउस।
वो वो आपको सारा मैं बता दूंगा। अभी बस फोकस आज की क्लास से इतना रखो, सत्ताईस नक्षत्र है और वो बारह भाव में उसको बांट, वो किस हाउस का क्या काम है वो तो अभी हमने पढ़ना ही है ना।
गुरुजी नक्षत्र की स्थिति बदलती रहती है कि वो भी फिक्स रहता है, याद करना पड़ता
नक्षत्र का स्थिति बदलता नहीं है, जिस नक्षत्र बदलता नहीं है, ग्रह बदलते बस, राशि भी वही है, नक्षत्र भी वही है, जो नक्षत्र जिस राशि में यहाँ लिखा हुआ है। मतलब ये जो है ना, ये जो है, मान लो कि किसी का तुला लग्न है तो वो इसको घुमा दो ऐसे करके, सेवन को फर्स्ट हाउस में, सेवन नंबर को फर्स्ट हाउस में रख दो और वो नक्षत्र हूबहू वैसे ही रख दो।
सीधी सी बात है। जो
गुरुजी इसको थोड़ा और समझना होगा, इसका रिकॉर्डिंग।
रिकॉर्डिंग मिल जाएगा। अभी दो तीन दिन तक डेमो है, डेमो क्लास का आनंद सब लोग उठाइए। लेकिन मैं चाहता हूं आप सब लोग इस बार MedicalAstrology हम ऐसे ही पढ़ेंगे और बहुत जल्दी समझ लेंगे।
और गुरु जी ये कौन सी कुंडली बनाते हैं?
गुरु जी फ्राइडे वाला वीडियो डाल दीजिए हम लोग को।
हाँ जी जयप्रकाश जी,
कह रहे हैं सैटरडे वाला वीडियो डाल दीजिए तब समझ में आएगा।
डेफिनेटली डाल दूंगा। दिव्या जी बताइए, जिसको जो समझ में नहीं आया वो पूछिए।
ये अ, कुंडली पूछ रही हूँ गुरु जी मैं। जैसे हम चार्ट देखते हैं उसमें तो ये सब नहीं लिखा होता है, जैसे ये अलग प्रकार से चार्ट है, ये कोई अलग।
नहीं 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 नहीं, ये चार्ट तो पढ़ाने के लिए है जी। कुंडली जब बनता है तो ये चार्ट थोड़ी रहेगा, ये तो पढ़ने के लिए है ना।
नहीं, nakshatra भी नहीं लिखे होते ना, वो भी हमने अपने आप ही ढूंढना होगा।
नहीं होता है वो, मैंने जब तो कहा कि मैं आपको सिंपल तरीके से समझाने के लिए ये रख दिया।
ठीक है, ठीक है, मतलब नॉर्मल चार्ट ही मिलेगा ना हमें, मतलब जैसे।
हाँ, वो जब कुंडली जब बनाएंगे ना, बनी बनाओ जो कुंडली है उसमें सीधा सीधा से लिखा होता है। वो मैं आपको एक एक करके दोनों एप्लीकेशन के माध्यम से समझा दूँ।
ठीक है।
आज हम लोगों ने इतना पढ़ा कि कौन सा nakshatra को बारह भाव में नौ नौ चरण के हिसाब से किस तरह से हमने रखा है, और प्रत्येक चरण के मालिक जो ग्रह है उसका नाम क्या है, क्योंकि उस nakshatra के मालिक का बड़ा प्रभाव होने वाला है हर कंडीशन में। विधान जी बताइए,
गुरुजी जैसे आपने बताया कि प्रत्येक राशि में नौ चरण होते हैं, तो ये नौ चरण होने का ही कारण क्या है? दस क्यों नहीं है मतलब?
आपकी आवाज नहीं आ रही है।
हाँ जी, आपने बताया था ना कि प्रत्येक राशि में नौ चरण हैं। तो ये नौ चरण ही क्यों है गुरुजी? इसका कारण इसका कारण क्या है?
नौ चरण इसीलिए है क्योंकि अभी मैंने बताया कि एक चरण का जो तीन सौ साठ अंश का गोल है, आकाश जो है तीन सौ साठ चरण का है,
आकाश। जी।
तीन सौ साठ अंश का है। तीन सौ साठ में सत्ताईस nakshatra को सत्ताईस को तीन सौ साठ में भाग करिए, कितना होगा देखो।
मेरे हिसाब से गुरु जी नौ ग्रह नौ ग्रह के विषय में नौ चरण है।
तीस।
नौ ग्रह के विषय में नौ चरण जो है, हाँ जी करो जरा, तीन सौ साठ को सत्ताईस से भाग करो, कितना हुआ?
था थर्टी समथिंग शायद।
हाँ
एक सेकंड।
हाँ तेरह पॉइंट बीस इतना निकलता है,
थर्टी ना, हाँ जी। हाँ जी।
तेरह पॉइंट बीस इतना निकलता है। तो एक nakshatra का जो मान है वो तेरह पॉइंट बीस है। मतलब आपने कहा कि नौ सत्ताईस nakshatra ही क्यों है, तो जो सत जो हमारा जो आकाश है उस आकाश में एक दो तीन करके ऐसे देखा गया है ना। जैसे आपने देखे होंगे कि जो नापने वाला क्या बोलते हैं उसको, फीता बोलते क्या बोलते हैं, उस फीता में भी एक दो तीन चार लिखा हुआ होता है ना। वो जस्ट एक स्थिति को चेक करने के लिए है।
हाँ जी।
तो पूरा आकाश को, ब्रह्मांड को नापना हो, आकाश वृत्त को नापना हो, जिस जगह में आप खड़े हो और आपके सिर के ऊपर जो आकाश है वो गोला है, उस गोला को अगर नापना हो तो तीन सौ साठ अंश हमने कल्पना किया।
जैसे कई अ, जैसे तुला राशि है ना, तुला राशि में पहले nakshatra में दो ही चरण है और दूसरे nakshatra में चार चरण और अंतिम में तीन चरण। तो ये फिक्स नहीं है, मतलब किसी में तीन चरण ले लें, किसी में दो चरण है, तो ये कैसे निर्धारित होगा?
हाँ, वो तो देखो मेष राशि में नौ चरण लगा लो, नौ चरण करके जाओ ना आप सीधा सीधा।
हाँ जी।
देखो प्रत्येक राशि में देखो तीस अंश का एक राशि होगा। अब उस तीस अंश में तीन बीस तीन अंश बीस कला के हिसाब से करोगे तो नौ चरण बनता है। नौ चरण, एक चरण का मान होता है तीन अंश बीस कला, एक चरण का मान है
ठीक है। हाँ जी।
तीन तीन अंश बीस कला, एक चरण का मान
गुरुजी ऐसे हो,
एक चरण।
एक चरण का तीन दशमलव तीन अंश है।
तीन दशमलव। हाँ
अब नौ में जिसका तीन भाग है वो तीन मतलब नौ अंश घेरेगा, जिसका एक भाग है वो केवल तीन अंश घेरेगा। यही जगह समझ में।
अरे सीधी सी बात है भैया, प्रत्येक राशि में नौ चरण लगा लो। किस nakshatra का मेष वृष अश्विनी भरणी का चार चार हो गया, आठ हो गया, अब एक ही बच गया कृतिका का, एक उधर डाल दो, नौ हो गया। ज्यादा नहीं सोचना है, ऐसे सोचने लगेंगे तो ज्योतिष में फिर आप भंवर में पड़ जाएंगे। सीधी सी बात है, प्रत्येक राशि को हम नौ नंबर दे रहे हैं,
और यहाँ पर गुरुजी मतलब चंद्रमा को ज्यादा फोकस देना है, मतलब सूर्य का ज्यादा केंद्र नहीं रहेगा।
सभी ग्रह को फोकस देना है। अभी आप आज के क्लास में आप इतना समझ लो कि प्रत्येक चरण का चार चार चरण, प्रत्येक nakshatra का चार चार चरण होगा। एक राशि को हमने नौ चरण दे दिया, उसके हिसाब से हमने डिवाइड किया हुआ है।
सर मेरा सर
इतना समझ लो। देखो ज्योतिष को ना जितना आप जितना उसको कसने का प्रयास करोगे वो उतना ही टाइट होता जाएगा और वो दिमाग से बाहर निकल जाएगा। इसको जितना हल्का तरीका से समझने का प्रयास करोगे वो उतना जल्दी समझ में आएगा। मोटी सी बात है।
गुरुजी कह रहे, परसों गुरुजी ने बताया था प्रत्येक nakshatra के चार चरण होते हैं।
हाँ
तो चार, अब जिसमें चार आ जाएंगे तो अगर कहीं पे तीन आ गए तो दो बचे, कहीं एक आ गया तो फिर एक बचा, तो वो एक जगह दूसरे पे आएगा, चार से ज्यादा नहीं आएगा वो।
हाँ बस हो गया। एक nakshatra का चार नंबर, एक nakshatra का चार बेटे हैं और एक राशि को हम नौ बेटे के हिसाब से रखेंगे। एक राशि ने कहा कि भाई प्रत्येक nakshatra में से बीच में रखो, कुटुर कुटुर हिलाओ और नौ नौ बेटे हमें दे दो। तो अश्विनी भरणी का चार चार हो गया और कृतिका का एक हो गया, नौ हो गया। और कृतिका के कितने बेटे बचे? तीन बच गए, वृष राशि में चला गया। इस तरह से आज आप इतना ही ज्यादा अगर आप थिंकिंग करोगे तो भंवर में पड़ जाओगे। जितना बताया उतना समझ लो, आपको मैं बीच में से होते हुए लेके जाऊंगा।
अच्छा गुरु जी, जैसे कि अब ये कार्तिका कृतिका का एक है तो ये अगले अगले उसमें मतलब चला जाएगा ये।
अगले वृष में चला गया ना, एक तो कृतिका का मेष में आ गया, अब बच गया तीन, तो तीन बज गया, इसका मतलब है कृतिका में दूसरा, तीसरा और चौथा कृतिका का वृष राशि में आ गया। सीधी सी बात है।
जी जी जी।
एक क्वेश्चन था। अ, पहला क्लास में आपने बताया था जो समय परिमाप का एक समझा रहे थे ना आप, वहाँ पे बारह राशि इक्वल टू आपने क्या लिखा वो समझ में नहीं आया मुझे। एक क्या लिखा था
कैसे?
समय परिमाप के एकक में साठ प्रति विकला इक्वल टू एक विकला ऐसे करके था ना, तो वहाँ पे बारह राशि इक्वल टू एक क्या लिखा था वो मेरे को समझ में नहीं आया, वो थोड़ा बताइएगा।
आज पढ़ा था या परसों पढ़ाया था?
परसों।
ये कैलकुलेशन जो है ना, मैथमेटिक्स ज्योतिष, अंक ज्योतिष में,
ये कह रहे हैं साठ साठ प्रतिपल एक विपल, एक विपल बराबर एक पल, ये उसका कह रहे हैं।
हाँ
नहीं, हाँ, उसी में ही बारह राशि इक्वल टू कितना एक लिखा है वो शब्द मुझे समझ में नहीं आया। बारह राशि इक्वल टू क्या लिखा है? एक गगन भगन,
बारह राशि एक भगन, आठ या भाई अंगल।
बारह राशि इक्वल टू एक भगन, वही ना?
एक भगण, हाँ बारह राशि is equal to एक भगण।
ठीक है।
भगण इसका अर्थ होता है समूचा आकाश। बारह राशि में पूरा आकाश हमने जोड़ दिया ना, गिन लिया। पूर्व दिशा में मेष है, पश्चिम दिशा में वृश्चिक है।
बारह राशि में पूरा। हम्म।
पूर्व दिशा के जीरो अंश लगा लो, वो मेष राशि पूर्व दिशा में आता है। तो किसी कोई आके बोला सर मेरी बेटी भग गई, कहाँ चली गई, देखो जरा कुंडली देखो। पूर्व दिशा में है मेष राशि, पश्चिम दिशा में है तुला राशि, उत्तर दिशा में है कर्क राशि, दक्षिण दिशा में है मकर राशि। अब यहाँ से देखो कि उस समय, अच्छा ये चीज मैं बाद में पढ़ाऊंगा, फिर अभी खिचड़ी हो जाएगा सारा। लड़की कहाँ चली गई मेरे यहाँ पर, अच्छा मैं इसको ना रिकॉर्ड को बंद करके बोलता हूँ, नहीं तो मेरा।